पूरा का पूरा जो घर आपको दिख रहा है अभी खंडर में बदल चुका है तो देखो यहां पर आज क्या महफिले होने वाली थी और देखो क्या स्थिती बन गी है यहां पर देखो पर देखो आपको कि अब पूजाना के तोशिष्टी और पंट्रोल भी हुई कर भी लेकिन जब तक पंट्रोल होती तब तक जो था वो फूरा उपान जो था खंडर में चड़ चुका था खंडर में जो भी समान तो सारा जल के राख उती ज़ा था तो भी सारा बाई साब बह पूरा का पूरा घर खंडर हो चुका है यहां तो अबभी यहां पर खतरे से खाली नहीं है और गोठा याँ देखो यहां धूफ लगी हुए साल और उमर भी जाती है एक अलपान बनाते शुर्टा और देखो आग ने क्या ही है फालाथ बना दिया हां पर देखो बाई आप देख सकते हैं अभी अंदर ये अंदर आग लगी विए और यहां पर देखे आप देखो अभी अंदर जो भी लकडी यह उसको आग लगी हुई है आप रुकने का नाम नहीं ले रही है नमस्कार दोस्तों राम राम सभी भाईयों को मेरी पहचान मैं हूं संदर ख इन जिनका घर यहां पर जला हुआ है उनकी मदद कर सकें फिराल अभी यहां पर देख सकते हो पूरा का पूरा घर था नतार एंग हें किन्ते कुमरी थे यहां पे 32 तो देखो एक दम लगकी आज यहां पर शादि थी है आज यहां से भगराप जानी थी हिंगरीक के लिए ना बट्की में आग लगाने की कोशिश की तो जैसे माचीस ने जलाई तो उस सरंडर ने आग पकड़ लिए एक दम से तो देखते देखते तीन-चार माई लाइन थी वह पहले घबरा गई वह कुछ समझ नहीं पाई कि कैसे इसको कंट्रोल किया जाइस थी को चीखने चलाने जादा तो उसने देखते देखते जो ती वह पर ली मंजल में रुस होई घर से अचाँ में वहां पकड़ ली और पैले चातने आग पगड़ी और देखते सारे मकान में फैल गई तो यहां पानी की वह उतनी प्यवस्तानी थी फाइर ब्रिगेड भी एक चोटी आई यहां अच्छा तो लोगोंने की कोशिश तो देखते देखते यह अईसा पूरा मकान 32 कमरों का मकान कम से कम डेड़ से 2 क्रोड के बीच करे प्रॉपर्टी जी जो उस्वाह होगी देखते देखते तो आदमी को घर बनाते बनाते उमर भी जाती है लेकिन घर काम कभी खतम नहीं ह करें आपसे हम यही गुहार करेंगे कि आप इन लोगों की मदद कर सकते हैं फाइनेंशली जितना हो सके आपसे इनका अकाउंट नमबर वगयरा सब कुछ हम डाल देंगे और आप लोग गूगल पर नमबर भी डाल देंगे आप लोग जरूर से हल्फ कर देना अगर हल्फ यहां बखिर गई घरवालों की आज यहां पर शादी थी और बरात हिंगरी जाने वाली थी तो जो दुलंती उसके नन्याल हमारे गाउं में हैं सो जिस वज़े से इंफोर्मेशन मिली वहां पर ऐसा हुआ है सो हम भी आ गए कि चलो थोड़ा बहुत चितना हो पाएगा हमारे यूट्व फैमिली कर देंगी बाकी दिखा सकते हैं आपकी क्या क्या चलिए सो फिलाल देखो यहां पर कुछ ऐसी लोकेशन है यह पंचायद अच्छा गाओं कौन सा है यह रुणाल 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 ओकी गाई सो देखो यहां पर आज क्या मैफिले होने वाली थी और देखो क्या स्थिती बन गी है यहां पर देखो सब कुछ तबा हो गया देखो अभी तक भी आग उदर लगी ही हुई है तो अगनी शमन वाले आई थे बचारे उन्होंने भी की फिर मैनुली उन्होंने बहुत काम किया यहां अच्छा गारी से तो कुछ नहीं हो पाया क्योंकि उनकी जो पानी की पाइप थी वो छोटी पड़ गई रोड से जहां गारी उन्होंने खड़ी की थी वहां से नीचे तक मकाम तक इस पाइप नहीं पहुंच पाई तो फिर यहां की जो लोकल आई प्याच की सपलाई थी वहां से पाइप जोड के आग बुजाने के कोशिश की और देख करके चुका था इप पूरा घर एक ही जिनकी शाओं यहां यहां मास्न फर्षोत्म जी रिटाइड ब्लोक एज्यश्यों किसर हैं इनके पोते की साधी थी अच्छे पूटे की शादी ठी बड़े बेटे के बेटे की शादी थी अच्छे जो रमेश कुमार जी की बेटे की शादी थी दो बेटे हैं इनके रहमेश कुमार और रकेश जी जी इनके छोटे बेटे मेरे भुभेर है यह मैं यह मिल्बूवा का मकान था यह अच्छा तो यह है बहुत बहुत ही दर्दनाक और दुखत देखो घई यहां से निच्चे आगे जाना खत्रों से देखो अभी तक भी आग जली हुई है यहां पर घर पूरा खंडर खंडर हो गया यार 32 कमरे का मकान बताया जा रहा है कि 32 कमरे का मकान था यह और आज यहां पर शादी होने वाली थी यहां पर कुछ और ही नजारे बन गए यार देखो यह वाले कमरे से बच गए मेरे हिसाब से अभी शर यह बीज में अभी लगी हुई है अच्छा तो देखिए जितनी भी खिड़की दर्वाजे जो भी होते हैं सारे जल करके राख हो चुके हैं इस तरफ देखो यहां पर यह एक रूम सेफ है यहां पर यहां पर भी सेफ है रूम इधर राग लगी हैं इस तरफ यह इस तरफ से सेफ है यहां पर जो भी मलवा वगएरा इस पी चड़ चुका है अब यह कभी भी आ सकता है तो यह जादा खतरनाक हो सकता है अच्छा लोग पर जलते हैं यह कमरा यहां पर हो यह भी सेफ बच गया यहां से देख सकते हैं कितना खूबसूरत घर था और अब क्या ही बोलें मेरे पास तो वर्ड नहीं है यह ऐसा सीन देख करके ना अब यह जा सकते हैं अब यहां तक जा सकते हैं यहां पर देखो वहां तक जा सकते हैं सदूख सारा सारा बाई साथ अब कर देख देखिए वही शादी थी आज यहां पर शादी के लिए लाएवेदे कपड़े वगएरा टक करवा करके पर्स वगएरा देखो जल के सारा राख हो चुगा है यहां पर शायद मंदर होगा यहां यहां पर शायद मंदर होगा इस तरफ से बहुत ही बुरा हाल है यहां देखो भई बंगला बनाया हुआ था और हाल देखो अभी के टाइम पर ऐसा हाल हो गया है बाई जी देखो पूरा का पूरा घर खंडर हो चुका यार यहां देखो यहां देखो अभी यहां पर खत्रे से खाली नहीं है यहां देखो बाई अभी भी आग लगी हुए है यहां पूरा का पूरा घर जलके प्रबाद हो गया वो किचन था सारा कुछ बटवी जल रहा है यहां तो जाना के उसे खाली है नहीं है भाई जी बहुत ही बुरा हुआ भाई इने के साथ है असे नहीं होना चाहिए था बट यह देखो अभी वी अंदर जली आग अभी भी गिरने के चांसिज हैं यहां पर पुलिस में क्या दखते हैं अब बट्की बट्की कमरें नहीं है पहाड़ी शाली कम बकान था नहीं है देख सकते हैं बुत्तिस कमरे का मकान भाई एक दम से तो स्लेंडर एक फटा या दो अच्छा एक के बाद एक फटता गया और और उस टाइम कोई होता ना जान कदर जो स्लेंडर को थोड़ा हैं जी लेडिज नहीं था एक अब जैन सोधा कोई दुशाइड तो अबुद्धा है यह अबुद्धा को अबुद्धा को अब जो एक अबुद्धा नहीं को अबुद्धा प्रसे देखते हैं बुर्वाली साइड के है रस्ता जहां से जाएं से जाएं सो भाई यार बहुत ही बुरा हुआ लोगों के साथ देखो बहुत ही अलो नो वर्ड्स बोड़ सकते हूं आप ऐससा ऐसी सिक्योशन बनी वह यहां पर देखो भाई पूरा का पूरा गर तबाव हो गया यहां पर एक सिलेंडर फटने की बजा से यहां देख सकते हैं इतना बड़ा मकान और मकान बनाने के लिए कितनी मेहने लगती है सालों साल उमर भी जाती है एक मकान बनाते एक मकान खड़ा करते और देखो आग ने किया ही हालात बना दिये हैं यहां पर देखो यहां से देखो पूरा बत्तिस कमरे का मकान था यह जल गया झाल यह जोन्तिस कि और खरापता इसक्तिस है और भी आंदर यहां पर हो कजदना एंडर अगष्चा तुक्तिस लाइए आग रुकने का नाम नहीं ले रही है जादा देर यहां पर बैढ़ना खत्रे से खाली नहीं है और दर्वाजे अभी भी जल रहे हैं इनके बीच में से देख सकते हैं दुआ चल रहा है अभी तक कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक सीन है यहां पर सो अब जी कि भी हुआ है जो हुआ हो गया है मदद करने की बारिया आप लोगों की है ज़्यादा से जादा शेयर करना है वीडियो को और हो सके अगर कुछ कि यहां देखो यार यह बहुत चलते हैं यार अप सभी ने देख लिया और मरोगी इतना इमोशनल हो गया हूं मैं कि अब बोलने जितनी हिम्मत नहीं रही आप सभी यार हेल्फ कर देना भाईयों की जो जिससे जितना हो सकता है अपने जिसकी जितनी क्यापैस्टी होगी सबकुछ मेंशन है आप देख सकते स्क्रीन पे मैंने सबकुछ रखा हुआ गूगल पर देके रखा हुआ है अकाउंट नमबर देके रखा हुआ है तो यह हमारे साथ घर के ओनर सर बताईए बला नाम बगर अपना अड्रेस अच्छा गाउं रूंडाल ओके और पंचायत कौन सी है चुरा तहसील जी और आपके फैमिली में जैसे कितने मेंबर हैं अभी आपके पिता जी फादर और मादर जो है जी तो ये इनकी फैमिली होग मेरे से लग रहते हैं तो आप लोग यहीं पर कठे ही रहते हैं आपका मलग घर कठा ही था सब का चलो कोई ना भगवान करेंगी लोग आपकी करेंगे हल्फ करेंगे विश्वास से हमें आप हिमत मत हारिए और हम आपके साथ हैं ऐसी बात नहीं है टाइम टू टाइम हम आते रहेंगे यहां पर जैसे जैसे आप काम शुरू करेंगे हम पब्लिक को बताते रहेंगे और जब भी आपको कोई भी किसी तरह की प्रॉब्लम आएगी तो आप हम मारे साथ सब पर कर लेना और बाकी यह प्बलिक करेगी है यहां बिश्वास है जो हो गया है अब मदद की गवारी कर सकते हैं मदद की गवारी तो बहरें देखो यह कुछ गाउँ ऐसा है यह अपना तिस्ता कॉलेज मोरी यही वाला इरिया जो यह है बंजराडू मार्केट और तिस्था जो गाओं है यहां पर है सामने इस पेड़ी के पिछे और यह रुंडाल गाओं यह जो हाथसा हुआ है देखो आप यहाँ पर अभी यहां से हम जा रहे हैं आप लोगों के सहारे छोड़ रहे हैं सहारा सिस्टम बढ़ चड़ करके हल्फ करनी है हल्फ वेज़नी है जिस कोने से देख रहे आप लोग अगर आप help नहीं कर सकते तो आप वीडियो को share करके इन लोगों की help जरूर करना याज आज तक आप से कुछ नहीं माँगा है वाथ यहीं मांगते हैं कि बंदों की help कर देना जितना बुरा हाल मला हम तो इन्हें जानते भी नहीं है फिर भी दिल में इतना मला बुरा सा फील हो रहा है कि आई साब मान सोचो आप एक बार सोच लो की घर बनाने में कितनी मेहनत लगती है यार बहुत ज़्यादा और ऐसे हाल देखके बाई रहोना आ रहा है करसम से प्लीज शेयर कर देना वीडियो को हल्फ जरूर करना अगर हल्फ ना हो सकता शेयर जरूर कर देना यार यह सामने तिस्ता अभी चलते हैं हम